प्रदेश कांग्रेस में नेतृत्व बदलाव को लेकर बादल गहराते नजर आ रहे हैं, क्योंकि पार्टी बुरी तरह से विभाजित हिमाचल प्रदेश में नजर आ रही है। लेकिन इन सब के बीच एक बार फिर प्रदेश अध्यक्ष कुलदीप राठौर शिमला से तो पूर्व मंत्री सुधीर शर्मा धर्मशाला से सक्रिय नजर आ रहे हैं। कांग्रेस के ये दोनों ही दिग्गज नेता प्रदेश के मौजूदा हालात पर चिंता जाहिर करते हुए नजर आए। आपको बता दें कि हिमाचल प्रदेश कांग्रेस विधानसभा चुनावों से पहले पूरी तैयारियों में जुट गई है। कांग्रेस पार्टी जनजागरण अभियान के तीसरे चरण की शुरुआत कर चुकी है। इस अभियान के तहत प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष कुलदीप सिंह राठौर 4 से 11 जनवरी तक शिमला, चंबा और कांगड़ा जिला के प्रवास पर रहेंगे। इस दौरान विभिन्न विधानसभा क्षेत्रों में जन जागरण अभियान कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे। कुलदीप सिंह राठौर 4 जनवरी को दिन में साढ़े ग्यारह बजे ठियोग में ब्लॉक कांग्रेस कमेटी की ओर से आयोजित जन जागरण अभियान में शामिल हुए। आज धर्मशाला के लिए रवाना हुए। 6 जनवरी को दोपहर बाद 2 बजे धर्मशाला से चंबा के लिए प्रस्थान करेंगे। शिमला में पत्रकारों से बात करते हुए कुलदीप राठौर ने कहा कि 7 जनवरी को दिन में 11 बजे चंबा में जन जागरण अभियान में शामिल होंगे। 8 जनवरी को चुराह में जन जागरण अभियान में हिस्सा लेंगे। इसके अलावा राठौर 9 जनवरी को 11 बजे धर्मशाला में ब्लॉक कांग्रेस कमेटी द्वारा आयोजित लोहड़ी की खिचड़ी कार्यक्रम में भाग लेंगे। इसके बाद इंदौरा में जन जागरण कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे। 10 जनवरी को देहरा में कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे और 11 जनवरी को धर्मशाला में पत्रकारों से बातचीत करेंगे। वहीं दूसरी ओर कांग्रेस नेता और पूर्व मंत्री सुधीर शर्मा ने भी भाजपा को आड़े हाथ लेना शुरू कर दिया है। उन्होंने कहा कि लगातार प्रदेश के कर्मचारियों को ठगने का प्रयास भाजपा कर रही है और जिस तरह से प्रदेश में माहौल है उसमें न सिर्फ कर्मचारी बल्कि प्रदेश का 9 लाख बेरोजगार युवा भी अब खुद को ठगा सा महसूस कर रहा है। सुधीर ने कहा कि व्यवस्था ऐसी है कि सीमेंट के दाम 500 रुपए बोरी तक पहुंच चुके हैं। बिजली की स्थिति भी वैसी ही है। पहाड़ का पानी भी अब हिमाचल में महंगा तो Punjab में सस्ता मिल रहा है। हजारों नौकरियों के मामले कोर्ट में लंबित है। ये सारी व्यवस्था स्पष्ट करती है कि सरकार का मानसिक दिवालियापन हो चुका है। उन्होंने कहा कि पुरानी पेंशन बहाली के लिए कांग्रेस वचनबद्ध है और उसके साथ ही बेरोजगारी भी प्रदेश में बड़ा मुद्दा है। उन्होंने कहा कि सरकार बनते ही प्रदेश के ये वो मामले हैं जिनके लिए पॉलिसी बनाई जाएगी ताकि इस तरह के मामले प्रदेश में पैदा ही ना हो जिनसे जनता विशेष रूप से रोजगार प्रभावित होता हो और कर्मचारियों पर विपरीत असर पड़ता हो। साल 2022 सियासी तौर पर काफी सरगर्मियां और चुनावी हलचलों से भरा रहने वाला है, जिसमें सबसे बड़ी अग्नि परीक्षा से भाजपा को गुजरना है। साल 2022 में जिन सात राज्यों में विधानसभा चुनाव होने हैं उनमें से छह राज्यों में भाजपा की सरकारें हैं, जबकि एक राज्य में कांग्रेस सत्ता पर काबिज है। ऐसे में भाजपा को साल 2022 में अपने राज्यों की सत्ता को बचाए रखने की चुनौती होगी तो कांग्रेस सहित विपक्षी दलों के लिए सत्ता में वापसी के लिए जद्दोजहद करना होगा। साल 2022 के आखिर में मतलब अक्टूबर नवंबर में हिमाचल प्रदेश में चुनाव होने हैं। यहाँ की सत्ता पर भाजपा काबिज है, लेकिन हर पांच साल बाद सत्ता परिवर्तन की परंपरा हिमाचल प्रदेश में चली आ रही है। हाल ही में हुए उपचुनाव में भाजपा को करारी हार का सामना करना पड़ा, जिसके चलते पार्टी की चिंता और बढ़ गई है। कांग्रेस यहां पूरी ताकत के साथ सत्ता में वापसी के लिए जोर आजमाइश कर रही है। हिमाचल प्रदेश की विधानसभा में अड़सठ सीटें हैं। हिमाचल के चुनाव अगले साल सितंबर अक्टूबर में हो सकते हैं। साल 2017 के चुनाव में भाजपा ने 44 सीटों पर जीत दर्ज की थी, वहीं कांग्रेस ने 21, सीपीएम ने एक और निर्दलियों ने दो सीटों पर जीत दर्ज की थी। इस समय भाजपा जयराम सिंह ठाकुर के नेतृत्व में सरकार चला रही है, लेकिन जनाधार वाले नेता न होने के चलते भाजपा की चिंता बढ़ती जा रही है।